हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं क्लास वन की जो आपकी हिंदी की न्यू बुक आई है उसका चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम क्या है, reena ka din। तो एक लड़की है जिसके बारे में बताएंगे कि वो पूरे दिन में क्या-क्या करती है। जिस तरह से आप स्कूल आते हैं वो भी स्कूल जाती है, तो वो सब एक्टिविटी यहाँ पर बताएंगे। हर दिन रीना सुबह जल्दी उठती है, उठकर बिस्तर को ठीक से लगाती है, यानी कि जहाँ पर वो सोती है उस जगह को ठीक से साफ करती है, यानी कि ऐसे के ऐसे छोड़ दिया। नीम की दातुन से अपने दांत साफ करती है और नीम की दातुन यानी कि नीम की एक छोटी सी टहनी लेकर उससे अपने दांतों को साफ करती है। साबुन से नहाकर रीना स्वच्छ, स्वच्छ यानी कि साफ सुथरे कपड़े पहनती है। वह अपने बालों में, बाल में तेल लगाकर कंघी करती है और उसके बाद अपने बालों में क्या करती है, तेल लगाती है और फिर कंघी करती है, उन्हें अच्छे से बनाती है क्योंकि उसे क्या करना है, स्कूल जाना है। रीना माँ के बनाए पराठे और सब्जी आनंद के साथ खाती है। फिर उसकी मम्मी जो भी उसे नाश्ते में देती है पराठे और सब्जी, वो बहुत खुशी से उसे खाती है। रीना माँ के गले लगती है और फिर स्कूल जाती है। तो वो अपनी माँ को गले लगाती है और फिर क्या करती है, वो स्कूल के लिए जाती है। रास्ते में, स्कूल के रास्ते में रीना अपनी सहेली दीपा से मिलती हैं। दोनों एक दूसरे से सुप्रभात कहती हैं। तो जैसे ही मिलती हैं तो दोनों एक दूसरे को क्या बोल रहे हैं, सुप्रभात, यानी कि सुबह का टाइम है तो एक दूसरे को क्या बोलना है, सुप्रभात। और हंसती खेलती स्कूल जाती हैं। स्कूल में प्रार्थना के बाद रीना अपनी कक्षा में जाती है, यानी कि जो, जो भी उनकी क्लास है वहाँ जाती है। जैसे ही उनकी अध्यापिका कक्षा में आती है सभी बच्चे खड़े हो जाते हैं और नमस्ते करते हैं। अध्यापिका मतलब जो लेडी टीचर है उनकी, तो उसे क्या बोलते हैं, अध्यापिका। तो जैसे ही वो उनकी क्लास में आती है सब बच्चे खड़े हो जाते हैं और नमस्ते करते हैं। अध्यापिका भी मुस्कुराती हुई नमस्ते करती है। रीना स्कूल में मन लगाकर पढ़ाई करती है। वह अपनी सहेलियों के साथ खेलती है और थोड़ी शरारत भी करती है। अब शरारत का मतलब ये नहीं कि किसी को मार दिया, ऐसा कुछ नहीं, थोड़ी बहुत मस्ती एक दूसरे के साथ मजाक वगैरह। देन उसके बाद घर आकर वह हाथ मुंह धोती है और फिर वह अपनी स्कूल की सभी बातें अपने परिवार को बताती है। रीना अपने प्यारे से छोटे भाई के साथ भी खेलती है। वो सारी बातें बता दी, देन उसका जो छोटा भाई है वो उसके साथ भी खेलती है। रीना को रात को जल्दी ही नींद आ जाती है। क्यों? क्योंकि वो सुबह जल्दी उठती है और बहुत सारा काम करती है। दादी प्यार से रीना को शुभ रात्रि कहकर सुला देती है। तो रात को सोते टाइम क्या बोलना है, शुभ रात्रि। अब आते हैं कुछ क्वेश्चन जो आपको मतलब बातचीत के लिए लिखने के लिए नहीं है। पहला है, रीना सुबह अपनी सहेली से मिलने पर क्या बोलती है? तो क्या कहती है वो, सुप्रभात। रीना की दादी रात को सोने से पहले, यहाँ पर रीना आएगा, रीना से क्या कहती है? तो क्या कहती है, शुभ रात्रि, यानी कि सोने का समय हो गया है, जैसे कि हम बोलते हैं गुड नाइट। आप क्या बड़े, आप क्या कहकर अपने बड़ों को अभिनंदन या अभिवादन करते हैं? तो क्या बोलते हैं, नमस्ते।
घर पर जब कोई अतिथि आता है तो आप उनका क्या कहकर सब स्वागत करते हैं तो क्या बोलते हैं? उन्हें भी हम नमस्ते ही करते हैं। अगर आप कुछ और बोलते हैं तो वो भी उन्हें बोल सकते हो, जैसे कि विश करते हो कोई भी चीज़ तो वो भी आप यहाँ बता सकते हो। अगर आपको कोई रास्ते में कोई परिचित जन मिल जाए तो आप क्या कहते हैं? तब भी हम यही बोलते हैं। ठीक है? तो तब भी हम क्या बोलते हैं? नमस्ते। नाउ पता कीजिए, खोजना है आपको कि आपके सहपाठियों के घर पर अभिवादन कैसे करते हैं, कि उनके घर पे वो क्या बोलते हैं। अब देखो सबकी लैंग्वेज अलग अलग होती है तो अभिवादन करने का तरीका अलग अलग हो सकता है। तो वो आपको बताना है कि वो कौन सी लैंग्वेज या किस तरह से करते हैं जब भी उनके घर पे कोई भी आता है तो। अब यहाँ पर इन चीज़ों का आपको करना है नाटक, जैसे कि मंजन कैसे करते हैं। मंजन मीन्स जब आप ब्रश करते हैं तो कैसे करते हो, नहाते कैसे हैं, बाल कैसे बनाते हैं, खाना कैसे खाते हैं, हाथ कैसे धोते हैं और कैसे सोते हैं। सो इन सब की आपको क्या करनी है, एक्टिंग। उसके बाद है खेल खेल में मिट्टी से घर घर खेल की चीज़ें बनाइए, जैसे चूल्हा, थाली, कटोरी आदि। अब अपने मित्रों के साथ मिलकर घर घर खेलिए। तो मिट्टी से आपको ये सारी चीज़ें क्या करनी है, बनानी है। सो, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर बताना है सबके घर। रेखा खींचकर पशु पक्षियों को उनके घर तक पहुंचाइए। तो यहाँ पर देखो अलग अलग जो हैं बर्ड्स और एनिमल्स हैं, आपको उनको घर तक पहुंचाना है कि कौन कहाँ रहता है। सबसे पहले है उल्लू। तो उल्लू मोस्टली पेड़ पर रहता है या फिर पेड़ के अंदर इस तरह से जगह बनाकर। ये चिड़िया है, चिड़िया कहाँ रहती है? चिड़िया अपने घोंसले में रहेगी। उसके बाद आता है खरगोश। खरगोश क्या होता है, कहीं ना कहीं वो अपनी गुफा टाइप बनाकर रहता है, जिसे मान भी बोल सकते हैं आप। आ, उसके बाद आती है गाय। गाय इस तरह से अस, जो है तबेले में रहती है या फिर जो इस तरह के छप्पर बने होते हैं वहाँ पर। गिलहरी, गिलहरी भी क्या होता है, पेड़ पर रहती है, तो कई बार इस तरह से बिल बनाकर रहती है या फिर पेड़ के ऊपर, तो गिलहरी को भी हम पेड़ से जोड़ देते हैं। मछली, मछली कहाँ रहती है, तो मछली रहती है हमेशा पानी में। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका चित्रकारी और लेखन। आपको अपने घर में क्या-क्या अच्छा लगता है और क्यों, चित्रों की सहायता से बताइए। इन शब्दों में से आप अपने चित्र के लिए कुछ शब्द चुन सकते हैं, जैसे कि रसोई, कमरा, बरामदा, आँगन, छज्जा, छत, माँ, पिता, दादा, दादी, कहानी, खीर, दूध आदि कुछ भी। जो भी आपको घर में, अपने घर में अच्छा लगता है वो आपको वहाँ पर, यहाँ पर उसकी ड्राइंग बनानी है। सोचिए और बताइए आप घर में कौन-कौन से काम करते हैं, सही चिन्ह लगाइए। अब जो काम आप करते हैं वो आपको यहाँ पर बताना है। खाना खाते हैं वहाँ वो भी करते, क्या सफाई करते हो तो वो आपको बताना है। अगर करते हो तो टिक करना है, अदरवाइज नहीं करना है। ब्रश भी करते हैं और कंघी भी करते हैं। हाथ है मेरे छोटे छोटे, काम करूँ मैं बड़े बड़े, तो आपको इन सबको निशान लगाना है जो भी चीज़ें आप करते हैं।
तो इसके साथ ही ये हो जाता है आपका कंप्लीट। अब हमें क्या करना है, इसके साथ में जो एक्स्ट्रा कुछ थोड़े बहुत क्वेश्चन आंसर न्यू वर्ड्स बनते हैं वो भी हम साथ में कर लेते हैं। सो, इसका एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन आंसर सब हो गए हैं। अब हम करने वाले हैं इसके नए शब्द। सो स्टार्ट करते हैं। बिस्तर, दातुन, स्वच्छ, पराठे, गले लगती, सहेली, प्रार्थना, अध्यापिका, शरारत, नींद। अब आते हैं आपके शब्द अर्थ। बिस्तर, बिस्तर का मतलब क्या है? सोने का स्थान, जहाँ पर सोते हैं हम उसे क्या बोलते हैं? बिस्तर। दातुन, दांत साफ करने की लकड़ी की टहनी, जैसे नीम की उसे बोलते हैं टहनी से कि आप दांत साफ करते हो तो ज़्यादा अच्छे रहते, तो उन्हें क्या बोला जाता है? दातुन। स्वच्छ, कोई चीज़ बहुत साफ होती है तो उसे हम क्या बोलते हैं? स्वच्छ। स्वच्छ या फिर निर्मल आप बोल सकते हैं। पराठे, आटे से बना एक प्रकार का भोजन। तो जैसे रोटी होती है उसी तरह पराठा होता है, जैसे उसके दोनों तरफ उसे मक्खन या घी लगाकर सेका जाता है। गले लगाती, आलिंगन करती, यानी कि बाहों में भरना। सहेली, दोस्त या फिर महिला मित्र। अब सहेली स्पेशली हिंदी में यूज़ होता है जो आपकी फीमेल फ्रेंड होती हैं, जो आपकी महिला दोस्त होती हैं उनके लिए। प्रार्थना, ईश्वर से विनती करना। अध्यापिका, शिक्षिका, पढ़ाने वाली महिला। जब अगर आपकी टीचर जो है, अगर एक औरत है तो उसे अध्यापिका बोला जाता है, और अगर आदमी है तो उसे क्या बोलते हैं? अध्यापक। उसके बाद है शरारत, मजाक और खेलकूद की जो मतलब एक्टिविटीज़ करते हैं वो सब। नींद, सोने की अवस्था जब आप सो जाते हैं। उसके बाद आते हैं आपके क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, रीना सुबह क्या करती थी? सो रीना सुबह जल्दी उठती, बिस्तर को ठीक से लगाती और नीम की दातुन से अपने दांत साफ करती थी। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर टू, रीना नहाने के बाद क्या करती थी? सो रीना नहाने के बाद स्वच्छ कपड़े पहनती और अपने बाल में तेल लगाकर कंघी करती थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, रीना नाश्ते में क्या खाती थी? तो रीना नाश्ते में अपने माँ के बनाए पराठे और सब्जी आनंद के साथ खाती थी, यानी कि खुशी से खाती थी, यानी कि मुझे ये नहीं खाना वो नहीं खाना, बिल्कुल भी नहीं, वो जो भी चीज़ उसे मिलती थी वो बहुत खुशी से खाती थी। Question number four, Reena school जाते समय किससे मिलती थी? तो किससे मिलती थी? अपनी सहेली दीपा से। रीना और दीपा एक दूसरे से क्या कहती थी? तो जैसे वो एक दूसरे को मिलती थी तो वो एक दूसरे को सुप्रभात कहती थी। जैसे कि इंग्लिश में गुड मॉर्निंग बोलते हैं, इसलिए हिंदी में सुप्रभात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल में रीना क्या करती? सो स्कूल में प्रार्थना के बाद रीना अपनी कक्षा में जाती जहाँ वो पढ़ती थी, वहाँ पढ़ाई करती और अपनी सहेलियों के साथ खेलती थी। Question number seven, Reena school से घर आकर क्या करती? अब जब स्कूल से घर चले जाते हो आप लोग क्या करते हो? तो जैसे आप लोग अपने हाथ मुंह धोते हो, खाना खाते हो, उसी तरह रीना भी क्या करती थी? रीना स्कूल से घर आकर हाथ मुंह धोती और अपने स्कूल की सभी बातें अपने परिवार को बताती हैं। रीना किसके साथ खेलती है? सो रीना अपने प्यारे से छोटे भाई के साथ खेलती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, रीना को रात को कौन सुलाता है? सो रीना को रात को उसकी दादी शुभ रात्रि, ठीक है, सुबह के लिए सुप्रभात था और जब रात को सो रहे हैं तो शुभ रात्रि कहकर सुला देती है।
रीना के घर में नाश्ता कौन बता, बनाता है? तो कौन बनाता था? माँ नाश्ता बनाती थी और क्या थे? पराठे, जिसे रीना खाकर स्कूल जाती थी। सो, इसके साथ ही ये चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। अगर कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं। That's all for today and please like share and subscribe. Thank you.